दोस्तों, mutual fund में तो सभी निवेश करना चाहते हैं, यह होता है कि हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि हम बहुत ही जाला research कर पाएंगी कौन सा सबसे अच्छा mutual funds है, तो क्यों होना एक छोटा सा shortcut तरीका प्राज है, जिससे आप बहुत अच्छे mutual funds कर सकते हैं, बस एक मिन किस है और वो भी बिल्कुल पांच मिनिट के अंदर ही आप इसको काम कर सकते हैं, बिल्कुल इजी तरीका है, सारी विगनर्स के लिए बहुत है तो इस वीडियो को देखते रहे हैं, नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अवजीत और आप देख रहे हैं हमारी यूट्यूब चै करने में help करते हैं, आपको bank FB से अच्छे returns देते हैं, उसके साथ ही आपको main thing होता है, लेकिन आपको कहाँ invest किया जाए और कब invest करते हैं, यह दो चीज है SIP के रूप में कि आपको हर महीन invest करना है, बट कहाँ invest करना है बहुत important हो जाता है, और इसके लिए आपको यह पूर करना मिट का एक base होता है, फिर इसके ओपर एक इसका head होता है, तो यह जो लिचे base होता है, वो strong strength provide करता है, ऐसे ही large cap, मतब कि जो बड़े-बड़े कंपनियों में mutual funds पैसा लगाते हैं, यह mutual funds में आप में जो आपसे पैसे कठा करते हैं, वो बड़ी-बडी कंपनियों के शे small cap बिल्कुल छोटे हैं, वो उनका छोटा profit है लेकिन उसके अंदर potential है, तो जैसे ही आप अपने portfolio बनाते है, large cap, mid cap, small cap को ज्यादा large cap, mid cap को कम small cap डालते हैं, उसी तरह से आपको mutual funds में इस तरह से diversify करना चाहिए, large cap mutual funds में, multi cap mutual funds, जो इन सब को एक mix लगाते हैं, यह small cap, जो small मिला के ही कमरेश की होते हैं, उसमें पैसे लगाते हैं, तो diversify करना आपको जरूरी है mutual funds select करने के पहले, यानि आपके portfolio में एक mutual fund ही होना चाहिए, आपको चार्ज से पास mutual funds कम से कम select करने पढ़ेंगे, चाहें आपका 2000 रुपे का इन इमिस्टी होना, अब देखते हैं कि बी उतना जादा नहीं होता है, mid cap, small cap में return जादा होता है, क्योंकि छोटी company ज्यादा जल्दी से बड़ी करेगी, लेकिन already बड़ी company है, जैसे आपका 10 लाग profit है साल का, तो आप 10 लाग से 20 लाग करना मुश्किल है, लेकिन आपका 10 हजार profit है, तो उसको एक लाग करना असान है, क्योंकि आपको कोई भी job मिलेगा, आपका 10 लाग से बड़ जाएगा, तो उसी तरह से आपको large cap mutual funds में stability मिलती है, लेकि, mid cap, small cap में growth की ज्यादा opportunity मिलती है, लेकिन थोड़ा risk रहता है, और multi cap में moderate होता है, इन दोनों का mix रहता है, और balance fund में, वो क्याता है, equity में भी लग नहीं है, उसमें भी आदा लगाता है, तो मिलता हो mix रहता है, और वो ज्यादा safe होता है, तो उसमें कम returns मिलती है, लेकिन safety ज्यादा रहती है, तो अपने risk के हिसाब से आपको सबसे पहले ये decide करना चाहिए, mutual fund select करने के पहले, तो select करने के पहले लिए, दो चीज मैंने आप आपका less age है, तो आपको एक aggressive portfolio चाहिए, क्योंकि आपके पास बहुत life आगे बाती है, और आप mutual funds में जब डालेंगे पैसा, तो आपका money दीरे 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 grow करेगा हो, और आप risk ले सकते है, क्योंकि आप 35 कम years के लिए थोड़ा एक साल down भी हो गया, तो आपको उतना पैसे क पैसे की निया है, क्योंकि आप income stage में, तो यहाँ पर risk ज़्यादा हो सकता है, बट आपको चाहिए क्या returns को कि आपकी आगे life में पैसे की ज़्यादा ज़रूरत है, और इसके लिए आपको return ज़्यादा चाहिए, और इसलिए आपको mid cap, small cap में focus करना है, लेकिन large cap को best बना के 500 rupees mid cap में, small cap में और 500 rupees mid cap में, तो 2 mid cap, small cap और 2 large cap, आप इसमें 1 mid cap और 1 small cap की हो सकता है, दोनों mid cap हो सकता है, क्योंकि दोनों में risk almost है, लेकिन 1 mid cap, 1 small cap और 2 large cap advisable है, और यहाँ पर आपको balance fund की actually ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पर देखिए, 50% small and mid cap, 50% large cap, अगर आपका 35, तो अगर आपको 35 years के ऊपर age है, तो आपको क्या चाहिए, तो आपको mostly आपने अपना शादी हो जाएगा, आपके बच्चे स्कूल जाने लगेंगे, तो मतलब कि आपको आपको क्या है, कि आपको moderate or risk-free पैसा चाहिए जाए तो यहाँ पर आपका focus क्या होना चाहिए, ज्यादा large cap or balance fund में होना चाहिए, और small cap में exposure या mid cap में exposure कम होना चाहिए, लेकिन थोड़ा होना चाहिए, क्योंकि growth वो provide करता है, एक limited risk तो अब ले सकती है, तो यहाँ पर आपका 30% small cap or mid cap में allocation, और 70% आपका large cap में allocation, याई बड़े funds में होका, तो देखे, इसका, अब simple सा example क्या है कि आपको इस तरह से divide करना है, 30% small limit cap में तो यहाँ पर माले कि आप 2,000 रुपे जो पिछले पाल लगा रहते हैं, तो यहाँ पर 2 large cap fund उठाएगे, पहले large cap में 500 रुपे पर में के SIP, दूसरे large cap में 500 रुपे पर में के SIP, फिर एक balance fund ही हा जाता है, वहाँ पर 500 रुपे के SIP, इसमें debt रहेगा, तो बहुत safe रहता है यह वाला, और growth का भी factor मिलेगा, और small cap में cable 500 रुपे, तो यहाँ पर 70% आपका large cap या balance fund में लगा है, और 30% component risk वाला होता है, तो यहाँ पर आपके लिए कम risk में return उतना जादे नहीं मिलता, जितना aggressive portfolio में मिलेगा, लेकिन आपका safe रह लेकिन उसमें बड़ा risk ज्यादा रहता है, तो इस तरह से आपको time करना है, ठीक है, अब चलिए हम देखते हैं कि कैसे आप actually में पांच मिनिट के अंदर में select कर सकते है, mutual funds बहुत आसानी से, ठीक है जो यह अच्छे मैंने आपको गता है large cap, small cap, balance, इसको बस 5 मिनिट में बह rating agency और उनका कामी है कि इस टॉक को और mutual funds को rate करते हैं, यह बहुत ही dependable rating agency है, कैसे हम crystal की already, ठीक है आपके पास अब टाइल नहीं, तो यहाँ पे ratemate company बैठी जो पूरा research कर रही है और यह आपको mutual funds best select करके लिए और यहाँ पे आपको बस category select करना है, यहाँ पे आपको select करना है large cap, क्योंकि सबसे पहले आपको large cap fund चेलिए, large cap select करना है, आपको rank 1 का सब detail वाले funds आज़ाएंगे, फिर rank 2 के subs आज़ाएंगे और यहाँ पे इसके returns दिये, अब यही same चीज आपको मिल सकता है money control की website को भी, और money control के website पे इसका भी link में, description में देता हूँ, यहाँ पे large cap fund select कर और यहाँ पे आपको, देखिए जो ऊपर rank 1 वाले funds आ रहे हैं, rank 2 funds वाले, crystal के ranking वाले funds को आप definitely buy कर सकते हैं, और इसको buy करने के लिए आपको बस एक चीज लेखना है, आपको ऐसे funds select में, जहाँ पे year on year returns average बराबर है, जैसे अगर 5 साल में 21% return है आपे, तो 3 साल में भी 21 के पाज़ी ऐसा नहीं होगी, 5 year return 21 है, 3 year में आपका 10% है, 1 year का 50% ऐसा inconsistent return होना चाहिए, तो जो भी rank 1 वाले mutual funds जो आपको consistent returns दे रहे हैं, उन stocks में आपको, जैसे आप access blue chip fund हो गया है, यहाँ पे consistently return दे रहा है, ऐसी आप अगर जाएंगे और देखेंगे, तो यहाँ पर ICIC proof blue chip fund जो 21% तीन साल में 16%, दो साल में 16%, तो consistent आपको return दे रहा है, चाहिए, इतना भी आप time frame देखें बराबर, तो देखें, सारी mutual funds का ही होता है, या तो average में 15, 16, 17 के round का मिलेगा, लेकिन इससे आप जो rank finance में आप अपना दिकत, ऐसी rank 2 में भी आप देख सकते हैं और देख सकते लेकिन आप इसमें थोड़ा हलका सा इसमें inconsistency, मतलब एक साल पांसाल में 24% है, इसमें के वल 14% है, तो ऐसे तो यह भी सही है, बट इसको आप अवाइड करना चाहते हैं, तो rank 1 में आप कर सकते हैं, अगर आप rank 2 वाले को लोग लेंगे तो भी वच्छा है, तो देखें, mutual funds ranking, अगर आपको कोई में ने करना, इस पर आग बंद के डिपेंड कर सकते हैं, और जो भी category आप से लेकर इन इसको हो जाएगा, तो जैसे large cap मैंने आपको बताया, फिर आप mid cap में ऐसी दिख सकते हैं, तो कि LMT mid cap बहुत ही भुशानदार fund है, और Axis mid cap fund बहुत अच्छा mid cap fund, the DSV black rock बहुत अच्छा fund, तो ये सारे mutual funds को अगेन ये देख के आप ले सकते हैं, और इसके साथ ही आप small cap भी देखना चाहिए, तो यहाँ small cap बहुत ही चाहिए, और यही सेम चीज़ आप यहाँ भी कर सकते हैं, यहाँ पर ये सारे mid cap friends को आप देख सकते हैं, ऐसे ही small cap fund में आप जाए, तो rank 1 वाले funds क्रिसल के, उनकी website पे भी दिया हुआ है, यहाँ पर cross verify करके कर सकते हैं, आप small cap funds में भी और यहाँ पर भी दिखिया आपको बहुत अच्छे funds का detail मिल जागा है, ऐसे ही आप यहाँ पर small cap में आप भी दिख रहा है, यहाँ पर SDSC small cap fund का growth plan, तो यह बस एक consistent return 26-20, यूँकि बहुत अच्छा return माना जाता है, मेरे इसाब से तो बहुत अच्छा return है, compounded basis पर calculate करें, तो ऐसे आप select कर सकते हैं, quickly, यहवल 5 minutes में आपको कुछ नहीं पता है, तो यह dependable तरी पूर्फोलियो बना है, अगर आप aggressive है, मतलब आप 35 यर्स के कम है, यहाँ पर देखे 500 रुपीज आप लगा सकते हैं, एक्सेज मिट कैफ फंड में, 500 रुपीज लगा सकते हैं, SDFC small cap में, तो यह आपका growth factor ब्लाइट करें, और Axis Blue Chief Fund और Reliance Large Cap Fund, इन दोनों में अगर इन सब का growth option आप select कीजिए, growth plant, dividend नहीं, यह dividend में क्या होता है, आपको returns कम मिलते हैं, आपको regular income, लेकिन आप 35 यर की कम है, तो आपको dividend नहीं चाहिए, आपको चाहिए कि आपको grow जादा करें परसा, तो आप इसमें growth plan select कीजिए, अब यहाँ पर अगर आप moderate हैं, तो इसके ल small cap में, इन दोनों से किसी एक में डाली है, एक महिने आप access new cap में डाली है, एक महिने, SDFC small cap में डाली है, 500 rupees SDFC balance fund, यह balance लाएगा आपकी portfolio, access blue chip और alliance large cap fund, यह दो funds आपके portfolio में large cap component को काम करें, तो एक moderate portfolio जो आपको 5 साल, 6 साल में 15% compound return लेगा, जो कि बहुत अच्छा शानदा return ह और यह आपका risk भी manage करेगा, तो दोस्तों इतना simple तरीका है आपको, अगर आपको कुछ idea नहीं आपको शुरू करना और आप उतना research नहीं करना चाहते हैं, आपके पर उतना time नहीं कि आप एक fund कर, management जाने हो, उसका expense ratio देखें, उसका सारे ratios के लिए करें, इस सबसे आसान कर और बहुत अच्छे fund कर सकते हैं, ऐसे ही और वीडियो अगर आप देखने हैं, तो आप इस चैनल को subscribe किजिए, और आने वाले दिनों में मैं आपको ऐसे model portfolio लाता रहूंगा, तो जरूर देखते रहे हैं, जानो और सीखो के चैनल को, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब त